नमस्ते डियर स्टूदेंट्स, कैज सॉल्यूशन्स क्वालियर आपका हार्दिक स्वागत करता है। यह कैज सॉल्यूशन्स क्वालियर द्वारा Geometric Artwork Self-Learning Lecture series का Endless Triangle Design करने का 3rd Step-by-Step Video Tutorial है। इस वीडियो ट्यूटोरियल में आप Endless Triangle Design, Simple Method से भी नाना देखेंगे. तो इस मेथट को अच्छे से सीखने के लिए इस वीडियो ट्यूटोरियल को आखिरी तक देखे और अगर आपको कोई डाउट या सजेशन है तो इस वीडियो ट्यूटोरियल के नीचे दिये हुए कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं. Dear Students, Endless या Impossible ट्राइंगल बनाने के लिए सबसे पहले हम एक Equilator ट्राइंगल प्रिपेर करेंगे. Equilator ट्राइंगल बनाने के लिए Roller Scale की हेल्प से 20 सेंटी मीटर की Horizontal Line ड्रॉ कर लेंगे. इस लाइन के एक Endpoint से Protector की हेल्प से 60 डिग्री इंगल पर 20 सेंटी मीटर की Second Line ड्रॉ कर लेंगे. इसी तरह Horizontal Line के Second Handpoint से 60 डिग्री इंगल पर 20 सेंटी मीटर की Third Line ड्रॉ कर लेंगे. यही हमारा Equilator Triangle है और इसी की हेल्प से हम Endless Triangle डिजाइन करेंगे. क्विलेटर ट्राइंगल बनानी के बाद अब step 2 में 20 cm लाइन पर 11 cm के 4 points उपर और नीचे मार्क करेंगे इसी तरह remaining lines पर भी 11 cm के 4 points मार्क कर देंगे अब सारे points को figure के according जवाइन कर देंगे अब हम pencil की help से 3 lines और draw करेंगे जैसे कि आप figure में देख सकते हैं इसके बाद हम triangle के 3 corner को erase कर देंगे अब endless triangle को final look provide करने के लिए जो red lines blend हो रही है उनको भी erase कर देंगे तो आप देखेंगे endless triangle prepare हो चुका है इसके बाद आप चाहे तो इसमें single color के different shades प्रोवाइड कर सकते हैं या फिर different color भी provide कर सकते हैं कि अ प्रोवाओ देखें लेंगे वाद है लेखेंगे ले बाद है आप कि बाद है आप प्रोवाओ कर दोड़िए झाल झाल